रूस यूक्रेन के बीच लगभग दो साल से युद्ध जारी है अमेरिका, बिटेन जैसे पश्चिमी देशों और नेटों से मिली तमाम तरह की सन्य सहताओं के चलते यूक्रेन इतने लंबे समय से रूस का मुकाबला कर पा रहा है यूक्रेन के पीछे खड़े पश्चिम देशों और नेटों के चलते रूस भी बहुत सोच समझ कर कदम बढ़ाने को मजबूर है नहीं तो हो सकता था कि रूस अब तक अपने मनसूबों को हासिल कर चुका होता पश्चिमी देश सीधे रूप से युद्ध में भागिदारी से बचते रहे हैं उदर रूसी अधिकारी इस मदद को लेकर कई बार चेतावनी भी देते रहे हैं कि युद्ध में पश्चिम की बढ़ती भागिदारी से नेटो और रूस के बीच सेने टकराव की आश्रंका बढ़ जाती है अभाली में रूसी रक्षामंत्री सरगेई शोईगू ने युक्रेन को मिलने वाली ऐसी ही मदद को लेकर एक दावा किया नेटो सर्विस मेंबर्स युक्रेन में एर डिफेंस सिस्टम, टक्टिकल बेलेस्टिक मिसाइल और कई लॉंच रॉकेट सिस्टम का संचालन कर रहे हैं अपनी बात को और फुखता करने के लिए उन्होंने अंग्रेजी और पॉलिश बोलने वालों के रेडियो इंटरसेप्ट का भी हवाला दिया इस बरक्स रक्षामंत्री ने और भी कई बाते कही शोईगा के अनुसार पश्टमी अधिकारी युक्रेणी संण अभियानों की तैयारी के साथ ही अपने देशों और युक्रेण दोनों ही जगों पर सायनिको को प्रशक्षंड देने में सक्क्रिये भूमी का निभा रहे हैं पश्चिमी सैनेकर में कुछ हत्यारों का संचालन भी कर रहे हैं और अमेरिका के नित्रतों वाले सैनेगुट के सैक्लो सेटेलाइट यूक्रेन को सर्विलांस डाटा प्रदान कर रहे हैं इधर बिटेन में यूक्रेन के पुर राजदूत रहे वादिम प्रिस्टाइको ने भी दावा किया कि बिटेन संभावित रूप से यूक्रेन में सैनेको को तैनात करने की योजना तयार कर रहा है हाला कि हाल के दिनों में जैसी खबरे आ रही है उससे ये भी पता चलता है कि युक्रेन को अमेरिका से और अधिक फंड का इंतजार है खुद युक्रेन के राश्टपती ब्लादिमिर जलन्सकी ने हाली में कहा था कि मुझे यकीन है कि रूस के खिलाफ युद में अमेरिका हमें धोखा नहीं देगा और अमेरिका को पता होना चाहिए कि हमें उसकी सहायता का इंतजार है अमेरिकी राश्पती जो बाइडन युक्रेन को मदद के लिए तयार भी है लेकिन रिपब्लिकन पार्टी के सांसद युक्रेन के लिए और फंड जारी करने के विरोध में है ऐसे में बड़ा सवाल ये है कि युक्रेन विदेशी मदद के भरोसे कब तक युद्जारी रख पाएगा और कब तक उसे पश्चिमी देशों से समर्थन मिलता रहेगा हाला कि ये बात भी उतनी ही सच है कि युक्रेन को भले ही भरपूर मदद नहीं मिल पा रही हो लेकिन पश्चिम युक्रेन की मदद कर रहा है सिर्फ इस बात से भी रूस खुल कर युक्रेन के खिलाफ मैदान में नहीं आ रहा है बलकि रणितिक पहलों को भी ध्यान में रखते हुए संभल कर कदम बढ़ा रहा है